नमस्कार भक्तों हर हर महादेव मेन भाग्यशाली हूँ बोलने मात्र से हुआ इतना बढधा चमतकार की सुनकर आप हैरान रह जाएंगे जी हाँ दोस्तों बस इस समय बोलना है आपको ये शब्द कितना भी बुरा भाग्य क्यों न हो आपका 15 दिन में चमक जाएगा विश् प्थर को छू लेते हैं तो वो सोना बन जाता है यानि कि जीवन में वो जो कुछ भी करते हैं वो सब में सफल रहते हैं आपके आसपास ही ऐसे कितने लोग होंगे जो बहुत कम मेहनत के वाबजूद अपने जीवन में काम्याब हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कितना भी मेहनत कर लें, मगर उनके हाथ हमेशां असफलता है रहती है इसके और वो हमेशां ही कहते रहते हैं कि यार मेरी तो किस्मत ही कहराब है, मगर दोस्तों आपको आज ऐसे ही एक व्यक्ति की कहानी सुनाते हैं, वो व्यक्ति भी बेचारा किस्मत का मारा था, जीवन में उसने उसे बहुत महनत की, मगर उसका कोई फल उसको नहीं मिला, तो मित्रों, राजस्थान का एक नव युवक, जिसका जीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो चुका था, वो जीवन में कई काम कर चुका था, मगर वो हर फील्ड में हार चुका था, वो पूरी तरह बेरोजगार और दुरघटना ग्रस्त हो चुका था, यमहा तक की, वो हर तरफ से पूरी तरह अकेला और डिप्रेसन में था, उसे सब और धोखे मिल चुके थे अपने जीवन में, सबने उसका साथ छोड़ दिया था, फिर एक दिन उसका एक दोस्त उसे मिला, और उसके दोस्त में, उसे अ बातों को माना, और उसने अगले दिन से ही सुबह चार बजे उठकर रोज एक वाक्य दोहराने लगा था, वो वाक्य जो आपको हमें पहले ही बताया था, कि मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, और मुझे जीवन में चारों ओर से सफलता मिल रही है, और साथ ही वो ये जान लगा था, अब ऐसा करते हुए उसे सत्रा ही दिन बीते थे, कि तभी उसे एक मल्टीनेशनल कमपनी में जौब मिल गई, जनहा उसने बहुत पहले से अपलाई किया हुआ था, और फिर उसके साथ ही उसके चेहरे की चमक बरहने लगी, और वो पूरी तरह स्वस्थ हो अब तो चार-पांच महीने में ही उसके पास प्रयाप्त धन भी आने लगा, और अब जीवन में जिन लोगों ने उसे धोखा दिया था, अब वो लोग भी उससे मिलने को तरसने लगे, उसका जीवन पूरी तरह बदल गया, तो मित्रों, अगर आप भी अपने जीवन में अपने आपको ऐसा मानते हैं, कि आपकी किस्मत भी कहराब है, तो कल से ही आप रोज सुबह उठकर, ये एक छोटा सा काम जरूर करें सुबह चार बजे उठकर, बोलें कि मैं भाग्यशाली हूँ, मुझे जीवन में चारों और से सफलता मिल रही है, बस आप रोज ये करें अगर सच में भी अगर आपका भाग्य खराब होगा तो भी आपका भाग्य बदल कर रहेगा, यही होती है दोस्तों, आप्रहम मुहूर्त में की गई संकल्प शक्ती, ऐसा करके देखें और आपको क्या अनुभव मिलता है, उसके बाद हमें कॉमेंट में लिख कर जरूर ब हर हर महादेव